Welcome to math solution. क्या आपको भी bodmas के इस तरह के प्रश्न को बनाने में दिक्कत होती है? क्या आप भी bodmas के रूल सही ढंग से नहीं जानते हैं? तो आज के इस वीडियो में आप लोग bodmas को सही से बनाना सीख जाइएगा, इसलिए आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि bodmas, आखिर bodmas का पूरा नाम होता क्या है। तो bodmas का पूरा नाम होता है बी से bracket. अब bracket में भी हम लोग चार bracket को पढ़ना है। पहला ये रेखा कोष्टक इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? रेखा कोष्टक, अगर रेकरिंग जिसको बोलते हैं। उसके बाद ये हुआ छोटी कोष्टक यानी छोटी bracket. तब होता है मंझली bracket, इसको क्या बोलेंगे? मंझली bracket. और इसको बोलेंगे बड़ी bracket, इसको क्या बोलेंगे? बड़ी bracket. तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पर भी है तो सब जानेंगे। उसके बाद ऑफ मिस होता है, ओ मिस ऑफ, ऑफ मिस का, एक प्रकार का ये गुना ही है। डी से division होता है यानी भाग, एम से multiplication यानी गुना होता है, ए से addition यानी जोड़ होता है, एस से subtraction यानी घटा होता है। अब यहाँ पर हमने पांचों प्रश्न पांचों ढंग के हैं, यानी इसमें देखिए लास्ट वाला जो क्वेश्चन है यानी पाँच नंबर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें मंझली, छोटकी और बड़ी bracket के साथ साथ एक रेखा कोष्टक भी दिया गया है जो कि रेकरिंग वाला अधिकांश लोग गलत कर बैठते हैं। तो चलिए हम लोग एक एक करके सभी को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें पहला प्रश्न सिंपल प्रश्न है, कहता है सोलह भागा चार प्लस अठारह गुना पाँच माइनस तीन प्लस दो। तो अभी हमने bodmas में पढ़ा, तो आपको देखना पड़ेगा रूल में कि यहाँ पर जोड़ घटा गुना भाग ही आया है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर bracket और का को छोड़ देंगे और जोड़ घटा गुना भाग में ही देखेंगे सबसे पहले किसका काम होता है। तो सबसे पहले division यानी भाग का काम होता है, उसके बाद हम लोग गुना का काम करते हैं, तब जोड़ का, तब घटाव का। यहाँ भी सबसे पहले हम लोग इस भाग का काम करेंगे, तब गुना का, तब जोड़ का और अंतिम में घटाव का। तो यहाँ पर लिखा गया क्या है, तो लिखा गया है कि सोलह भागा चार, तो हम लोग को लिखना पड़ेगा सोलह भागा चार। पहले बार में आप लोग लिखे, तुरंत बनाए मत। सोलह भागा चार प्लस अठारह गुना पाँच माइनस तीन प्लस दो। अब इसको बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले इसको भाग देते हैं। जब सोलह में चार से भाग दीजिएगा तो चार आएगा, इसका काम हो गया, यानी मेरे भाग का काम हो गया। अब प्लस, अब इसको लिख लीजिए अठारह गुना पाँच माइनस तीन प्लस दो लिख दिए। अब आपको क्या करना है, गुना का काम करना है। तो गुना का काम करेंगे तो लिखेंगे चार प्लस अठारह पचे नब्बे, इधर माइनस कितना तीन प्लस दो। अब गुना का काम भी हो गया। अब किसका, जोड़ का काम करना है। तो जोड़ का काम मतलब जितना भी जोड़ वाला है सबको जोड़ दीजिए। तो चार और नब्बे चौरानवे हो गया, चौरानवे दो कितना छियानवे, तो छियानवे और माइनस तीन। अब किसका, जोड़ का काम हो गया, तब यहाँ से क्या होगा, घटा का काम। छियानवे में से तीन घटाना है हमें, तो छः में से तीन घटा तो तीन बचा, इधर नौ, यानी तिरानवे जो आया यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा।
यानी हमने सबसे पहले क्या किया, भाग का काम किया, उसके बाद यहाँ गुना का काम किया, उसके बाद सभी जोड़ का काम किया और अंतिम में घटा का काम किया। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया अठारह प्लस बारह भागा चार प्लस दो इंटू तीन माइनस दो। तो यहाँ पर bracket आ गया तो सबसे पहले यहाँ पर bracket का काम होगा। भाग से पहले किसका काम होगा, bracket का। तो हम लोग लिखते हैं अठारह प्लस बारह भागा चार प्लस bracket का काम होगा तो लिखेंगे टू। देखिए bracket का काम तीन में से दो गया तो कितना बचेगा, एक, यानी दो को एक से गुना करना है। दो को एक से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो ही होगा। इसको लिखेंगे इस प्रकार अठारह प्लस बारह भागा चार और प्लस दो एकम दो। अब भाग का काम होगा तो भाग हम लोग कर लेते हैं, तो लिखेंगे अठारह प्लस चार से जब बारह में भाग दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, तीन होगा, तो चार तिया बारह अब प्लस दो। अब सबको क्या करना है, जोड़ देना है, तो इसको सबको जोड़ लीजिए। यहाँ पर हम लोग जोड़ लेते हैं अठारह तीन और दो को, अठारह दो बीस, अब बीस तीन कितना हो जाएगा, तेईस। तो यहाँ पर तेईस इसका सही उत्तर हो जाएगा, तो यहाँ पर तेईस हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन और चार को देखेंगे। अब हम लोग तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए तीसरा प्रश्न में क्या क्या है, जोड़ घटाव के साथ साथ bracket, दो bracket है, एक है छोटी bracket, एक है मंझली bracket. तो सबसे पहले हम लोग छोटी bracket का काम करते हैं। तो हम लोग लिखेंगे अठारह, लिख लेते हैं अठारह प्लस चार माइनस तीन इंटू मंझली bracket है दिल, तो दे देंगे तीन प्लस दो। देखिए यहाँ पर काम करेंगे, तीन में से दो गया तो कितना बचेगा, एक, और एक बचेगा, एक को दो से गुना करेंगे तो दो ही होगा। तो कुछ आप शॉर्ट आप चलते रहिए, क्योंकि धीरे धीरे आपको शॉर्ट करना सीख जाइएगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अठारह, ठीक, उसके बाद प्लस चार माइनस तीन। अब देखिए तीन को अंदर इसमें गुना कर जोड़िए तो इधर क्या हो जाएगा, तीन और दो, तीन दो पाँच, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे पाँच। अब ये भी कोष्टक हट जाएगा, तो हम लोग लिखते हैं अठारह प्लस चार, और देखिए माइनस तीन पचे पंद्रह, ये हो गया पंद्रह। अब पहले जोड़ का काम होगा, उसके बाद घटा का, तो अठारह चार होता है बाईस, कितना होगा बाईस। अब बाईस में कितना घटना आना है, पंद्रह, तो बाईस में पंद्रह को घटा देंगे तो हमें कितना हो जाएगा, तो देखिए बारह में से पाँच गया सात, यानी सात हमें बचेगा। तो सात जो होगा यही हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर चौथा हम लोग बनाएंगे। तो इसमें थोड़ा सा देखिए मंझली bracket के साथ साथ बड़ी bracket भी दिया गया है। तो सबसे पहले काम किसका करेंगे, छोटी bracket, तब मंझली करेंगे, तब बड़ी। तो हम लोग लिखते हैं, लिखेंगे सोलह प्लस आठ, बड़ी bracket है तीन प्लस दो इंटू मंझली bracket में दिया है कितना, तीन माइनस चार, ठीक, प्लस दो। अब देखिए यहाँ पर ध्यान से लिखिएगा, दो है और नौ में से छः को घटाइएगा तो तीन बचेगा, तो तीन को अब यहाँ पर गुना में लिख दीजिए, द्वितीय छः हो जाएगा। अब एक bracket खत्म हो गया, यानी इसको लिखेंगे सोलह प्लस आठ इंटू तीन प्लस दो इंटू अब यहाँ पर तीन माइनस चार प्लस छः।
ये हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर छः, छः में से चार घटा तो दो, या ऐसे भी कर सकते हैं आप लोग, छः तीन नौ, नौ में से चार घटा पाँच, पाँच को दो से गुना करेंगे तो पाँच दूनी दस, इसको आप लोग लिखिएगा इसे सोलह प्लस आठ इंटू तीन प्लस दस। कैसे हमने लिखा, तो देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर, यहाँ पर तीन और छः नौ हुआ, नौ में से चार गया पाँच, और पाँच दूनी दस, इस खेल, इसका खेल खत्म हो गया। अब हम लोग बड़ी bracket के अंदर जो है उसको लिखेंगे, तो देखिए हो जाएगा सोलह प्लस, अब इसका देखिए तीन और दस जुटेगा तो तेरह होगा, और तेरह को आठ से गुना करेंगे तो तेरह अठी एक सौ चार होता है, तेरह अठी एक सौ चार, तो सोलह और एक सौ चार को जोड़िएगा तब आपको प्राप्त हो जाएगा एक सौ कितना बीस, यही हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, अब हम लोग जो कि इसका इस वीडियो में सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पाँच, उसको हम लोग देखने वाले हैं। देखिए पांचवा प्रश्न को किस तरह सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर ये मंझली bracket बड़ी bracket के साथ साथ क्या है, रेखा कोष्टक भी है, यानी ऊपर रेकरिंग भी है। तो सबसे पहले काम किसका होगा, तो रेकरिंग का होगा, तब होगा छोटी bracket, तब होगा मंझली bracket, तब होगा बड़ी bracket का। तो हम लोग लिखेंगे अठारह प्लस दो इंटू नौ प्लस छः माइनस तीन, अब मंझली bracket है तो मंझली bracket दे देंगे। उसके बाद क्या हो जाएगा चार प्लस तीन, और ध्यान रखिएगा यहाँ पर अब इसके अंदर देखिए दो और छः क्या होगा, यहाँ पर पहले जुटेगा। अगर आप bodmas का रेकरिंग वाला अगर नहीं जानते हैं या नहीं जानते होंगे तो यह जान लीजिए पहले इसकी का काम होगा, दो और छः को जोड़ेंगे तो आठ होगा, आठ अब भागा करना है किससे, तो चार से भाग देना है। अब मेरा पहला स्टेप हो गया। सेकेंड स्टेप क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर अठारह प्लस दो जिस तरह लिखा गया पहले आप उस तरह लिख दीजिए, ठीक, हमने उस तरह लिख दिया है। अब चार, अब कोशिश करिए इसी का काम करने के लिए, प्लस यहाँ पर चार से आठ में भाग दीजिएगा दो बचेगा, और दो को तीन से गुना कर दीजिए, दो तिया छः, यहाँ पर छः हो जाएगा, हो गया। अब इसी का काम होगा तो छः चार दस, दस तिया तीस, तो तीस यहाँ पर बड़ी bracket घेर दीजिए इस तरह, तो यहाँ अठारह प्लस दो इंटू यहाँ पर देखिए इसके अंदर देखिए तो नौ छः, उसके बाद माइनस तीन इंटू तो लिखेंगे नौ प्लस छः माइनस तीन को यहाँ पर छः चार दस, दस से गुना करेंगे तो तीस हो जाएगा, हो गया। अब इसको क्या करना है हमें, इसके अंदर देखिए ये दोनों जोड़ में है तो जुट जाएगा, नौ छः पंद्रह, पंद्रह पंद्रह में से तीस जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस पंद्रह, तो इसको हम लोग लिखेंगे अठारह प्लस दो इंटू माइनस पंद्रह, क्या लिखेंगे, माइनस पंद्रह। तो इसको देखिए माइनस को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे अठारह, देखिए प्लस माइनस माइनस पंद्रह दूना तीस हो जाएगा, पंद्रह दूना तीस हो जाएगा। अब तीस में से हमको क्या करना है, अठारह को घटा लेना, उल्टा घटाएंगे चिन्ह लेकिन माइनस का देंगे, तो लिखेंगे क्योंकि अठारह में से आपको तीस घटाना था, तो क्या करिए पहले तीस में से ही अठारह घटा लीजिए, तो इसको घटाइएगा तो यहाँ बच जाएगा बारह, लेकिन माइनस का चिन्ह बड़ा हो जाएगा, इसलिए माइनस बारह इसका सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह आप आसान तरीका से bodmas के सभी प्रश्नों को सॉल्व कर लिए होंगे। I hope कि आप bodmas सीख गए होंगे। यदि आप लोग इस वीडियो से कुछ सीख पाए होंगे तो इस वीडियो को आप लोग अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही साथ इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।